मुख्य मंत्री योगी आदितनाथ आज अपने एक दिन के दौरे पर राय बरेली पहुचे इस दौरान एक कारेटरम में पहुचे सीम योगी ने धारा 370 को लेकर कॉंग्रेश पर इशारो इशारो में निशाना साधा सीम योगी ने कहा कि भारत देश के अंदर एक ही सम्विधान चलेगा योगी ने कहा कि भारत देश एक भारत स्रेश्ट भारत की परिकल्पना पर आगे बढ़ रहा है आपके परिवार के पाप को कब तक देश जेलेगा ये देश किसी एक परिवार में स्वाधिन नहीं करता है जो हमारी कभी-कभी गलत फेमी हमें हो जाती है इस देश को समय समय पर स्वाधिन कराने के लिए जिन महापुर्सों ने अपना यूगतां दिया स्वतंद्रता संग्राम सीनामी के गनंपी धेरस्त है अलग अलग अधस्तानों पर नामी भी है गुमनान जीवन पितीत करते लिए अपना सरवसन इच्छा पर कर गए लेगे कि दिना ने कभी इच्छा नहीं प्यक्ति की कि हमें सम्मान चाहिए क्योंकि उनको तो पड़ी त्राम साथ भाव उनकी मन में भाव था और भाव था कि मेंजे जब भी जद्र लेने का उसर प्राप हो तो उसका उप देश से ही देश की प्रति अपने कटव्यों का 1939 में करते हैं के करते हैं किRIA देश आधाता वह है उनकी सो से तावी से पहुत आज कि भारत आजए कंगर किसी एक परिवार ने खो जाओ तो पंडित अम्रसाथ विस्मिन किस बानद की बात कर रही है हमारा ब्लान किस बाब की बात करता है वर संतत भारतम नामा भारती तत्र संतती 2000 वर्त पहले जो लोग भारत को देग नहीं देगना चाहिए जिने भारत की स्वाधिता अच्छी नहीं लगती जिना में अपने स्वाधितों के लिए भारत को जाती छेत्र मत और मजब की आधार कर बाटा वही लोग हैं जो छप देश में आज फिर 370 का भी विरोध कर रहे हैं और गह रहे हैं कि लोगों के आपास को दवाय दाना यह वही लोग हैं चिन्निक करिये इन लोग एक एक तरके चिन्निक करिये जो जो देशी ही नहीं रहेगा हमारा बल रहा बैवों पड़्या होगा हमारा सम्मान हमारा सौरीमान इस सब का क्या होगा भारतलब है कि कॉंगरेस महासचे फिश्यांक रांका गांधि भी राय बरेली पहूची है वो यहां रेल कोच फैक्टरी के निगमी करन का विरोध कर रहे धर्ना प्रदर्शन में शामिल होने आई हैं इससे पहले सीम योगी आदितनात राय बरिली पहुचे तो हैली पैट पर विधाय को ने उनका स्वागर किया